तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की ओर से नई भर्ती आ रही है, इसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है ये भी भारतीय डाक विभाग यानी कि इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से निकाल दिया गया है। इस भर्ती के लिए नेम ऑफ the posters की अगर हम बात करें तो इस भर्ती में आपको postal assistant and sorting assistant, postman and mails guard and multitasking staff यानी कि MTS, ये सभी वैकेंसी आपको मिलेगी इस भर्ती में। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel new सरकारी जॉब्स में। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे ये जो भारतीय डाक विभाग यानी कि इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से नई भर्ती आ रही है, इसकी वैकेंसी की डिटेल्स के बारे में, कि इस भर्ती में आपको कौन कौन सी पोस्टर्स देखने के लिए मिलेगी। टोटल वैकेंसी की अगर हम बात करें तो इस भर्ती में आपको लगभग 15,000 के करीब आपको वैकेंसी मिलेगी इस भर्ती में, जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की ओर से निकाली गई है इस भर्ती के लिए। ये जो भर्ती आ रही है इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, बिना परीक्षा के भर्ती करवाई जाएगी। इसके साथ साथ इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे उसको फिल करने के लिए आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगी। चाहे आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपको यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं पे करनी होगी। एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए आप चाहे भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं, इंडिया की किसी भी स्टेट में आप रहते हैं, आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए जो आपके पास एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो होनी चाहिए कम से कम 10वीं या फिर 12वीं पास की मार्कशीट। तो अगर आपके पास 10वीं या फिर 12वीं पास की मार्कशीट है तो आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर पाएंगे। इन सब चीज़ों के बारे में डिटेल में हम इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे YouTube channel new Sarkari jobs को, जॉब्स के लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं, ये जो इंडियन पोस्ट ऑफिस यानी कि भारतीय डाक विभाग की ओर से नई भर्ती आ रही है, इसमें आपको postal assistant, sorting assistant, postman and mail guard, MTS यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की आपको टोटल 15,800 वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी, जो इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से निकाली गई है इस भर्ती के लिए। तो दोस्तों इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी के बारे में कि अगर आपका इस भर्ती में सिलेक्शन हो जाता है तो जो मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस जॉब में वो कितनी दी जाएगी। तो postal assistant and sorting assistant की पोस्टर्स के लिए जो आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में वो दी जाएगी 25,500 से लेकर 81,100 तक आपको मंथली सैलरी दी जाएगी। वही अगर हम बात करें कि आपका जो सिलेक्शन है वो पोस्टमैन या मेल गार्ड में हो जाता है तो आपको जो मंथली सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी 21,700 से लेकर 69,100 तक मंथली सैलरी आपको दी जाएगी इस भर्ती में। इसके बाद मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि MTS में अगर आपकी सिलेक्शन हो जाती है तो जो मंथली सैलरी आपको मिलेगी इस जॉब में वो मिलेगी 18,000 से लेकर 56,900 तक आपको मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में। तो ये बात होगी मंथली सैलरी के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं then आपकी मिनिमम एंड मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। मिनिमम एज की अगर हम बात करें तो वो होनी चाहिए कम से कम 18 साल और मैक्सिमम एज की अगर हम बात करें तो वो होनी चाहिए ज़्यादा से ज़्यादा 41 साल, यानी कि आपकी जो एज है वो कम से कम 18 से 41 साल के बीच बीच में होनी चाहिए। वहीं पे कुछ कैंडिडेट्स के लिए जहां पे रिलैक्सेशन भी रखी गई है, जैसा कि जो कैंडिडेट SC या ST से बिलोंग करते हैं वो 46 साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। वही जो कैंडिडेट OBC से बिलोंग करते हैं वो 44 साल तक इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। तो ये बात होगी एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं then आपकी मिनिमम एंड मैक्सिमम एज कितनी होनी चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। इसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आपने हमारा जॉब्स के रिलेटेड टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो जॉब्स के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं then आपके पास कौन कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट होने चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो अगर आप पोस्टल असिस्टेंट या सॉर्टिंग असिस्टेंट में अप्लाई करना चाहते हैं, अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं इन पोस्टर्स के लिए, then आपके पास जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो होनी चाहिए कम से कम 12वीं पास। इसके बाद अगर हम बात करें इसके अलावा अगर आप किसी भी पोस्टर्स में अप्लाई करना चाहते हैं जैसा कि पोस्टमैन, मेल्स गार्ड या मल्टीटास्किंग स्टाफ यानी कि MTS, इनमें से अगर आप किसी भी पोस्टर्स में अप्लाई करना चाहते हैं then आपके पास केवल 10वीं पास यानी कि 10th पास की मार्कशीट होनी चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो ये बात होगी एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में कि आपके पास कौन कौन से एजुकेशन सर्टिफिकेट होने चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं तो। और फ्रेंड्स, अगर आपने जो हमारा टेलीग्राम चैनल है वो ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करने का फायदा आपको ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट आपको सबसे पहले इसी चैनल पे मिल जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में कि इस भर्ती में जो सिलेक्शन किया जाएगा वो कैसे किया जाएगा एंड किस बेसिस पे किया जाएगा। तो इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, कोई भी रिटन एग्जाम नहीं होगा आपका इस भर्ती में, ना ही कोई इंटरव्यू कंडक्ट करवाया जाएगा इंडियन पोस्ट ऑफिस की ओर से। सीधी मेरिट बेसिस पे सिलेक्शन की जाएगी इस भर्ती में कि आपने 10th and 12th में कितने मार्क्स अचीव किए हुए हैं उस बेसिस पे इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। इसके बाद आपकी एक फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है then last में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपकी ज्वाइनिंग के लिए। तो इस तरह से इस भर्ती में कुछ सिलेक्शन किया जाएगा। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं, इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं, then आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट होने चाहिए इस भर्ती के एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो सबसे पहले तो आपके पास अपना date of birth proof certificate होना चाहिए। इसके बाद एजुकेशन सर्टिफिकेट में आपके पास कम से कम 10वीं एंड 12वीं पास की मार्कशीट होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास अपना email ID and phone number भी होना चाहिए। इसके अलावा अगर आपके पास कोई अदर क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस है आप वो भी अप्लाई कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म के साथ। इन सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ साथ आपके पास अपना आधार कार्ड या फिर पैन कार्ड होना चाहिए एज आइडेंटिटी प्रूफ। और अगर आप SC ST या OBC से बिलोंग करते हैं then आपके पास अपना कास्ट सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। एंड साथ ही में आपके पास अपने 4 पासपोर्ट साइज फोटोग्राफी होने चाहिए लाइट कलर बैकग्राउंड में। तो अगर आपके पास जैसा भी डॉक्यूमेंट्स हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं इस भर्ती के लिए। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस के बारे में कि अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं then जो आपकी एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ी लगेगी वो कितनी लगेगी। तो इस भर्ती के लिए जो अप्लाई मोड रहेगा वो रहेगा ऑनलाइन। आपके ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल किए जाएंगे। आप लास्ट डेट से पहले पहले अपना जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। इसके बाद एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस के बारे में अगर हम बात करें तो चाहे आप किसी भी category general, OBC, EWS, SC, ST या फीमेल कैंडिडेट्स हैं then आपकी यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं लगेगी एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो ये बात होगी एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं इस भर्ती को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में, किसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना कब से स्टार्ट होंगे और लास्ट डेट क्या है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए। तो स्टार्टिंग डेट की अगर हम बात करें तो बहुत ही जल्द इसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो जाएंगे। जब भी इसके एप्लीकेशन फॉर्म लगना स्टार्ट होंगे तो उसकी अपडेट आपको हमारे चैनल के थ्रू दी जाएगी। इसके बाद लास्ट डेट की अगर हम बात करें तो 18 मार्च 2022 तक इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल किए जाएंगे। तो ये बात होगी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इसके बाद अगर हम बात करें कि अगर आप इस भर्ती के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं, जैसा कि इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं, इस भर्ती में अपना ऑनलाइन अप्लाई यानी कि अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं, या फिर हमारा जॉब्स के रिलेटेड टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं, तो इन सभी के लिंक आपको हमारी वेबसाइट पे मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप वहां से आके सब चेकआउट कर सकते हैं इस भर्ती के बारे में। और दोस्तों ये जो इंडियन रेलवे की ओर से टिकट कलेक्टर की पोस्टर्स के लिए नई भर्ती आ रही है, अगर आपने वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं। इसमें आपको काफ़ी ज़्यादा वैकेंसी, लगभग 2500 के करीब आपको वैकेंसी मिलेगी इस भर्ती में, जो इंडियन रेलवे की ओर से निकाली गई है इस भर्ती के लिए। एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में अगर हम बात करें तो आपकी जो एज है वो कम से कम 18 से 35 साल के बीच बीच में होनी चाहिए अगर आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं। तो ये जो भर्ती आ रही है ऑल इंडिया के लिए सीधी भर्ती आ रही है, चाहे आप भारत के किसी भी राज्य से बिलोंग करते हैं आप इसमें अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए आपके पास जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन होनी चाहिए वो होनी चाहिए कम से कम 10वीं पास। तो अगर आपके पास 10वीं पास की मार्कशीट है तो आप इस भर्ती में अपना एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर पाएंगे। ज़्यादा जानकारी के लिए अब वो वाली वीडियो भी देख सकते हैं, उस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।